परणाम चाची खाना वना बना लिका अरे हमको छोड़ो तुम इतना जल्दी में का है हो कहीं जाना है का गर्मी का दिन है ना इसलिए सुबा नौबजे जल्दी जल्दी खाना बना लिये हैं इस सब का बड़ बड़ा रही हो गर्मी का दिन है नौबजे तक खाना बना लिये अरे भूत उत नहीं चाची कल बगल कटोला में आग लगया था बरी मुश्किल से काबू पाया गया वही मुख्या जी बता रहे थे कि घर में आग लगी से बचने के लिए दिन का खाना सुबा नौ बज़े तक और रात का खाना शाम 6 बज़े बात बना लेना चाहिए क्योंक मुंबत्ती लांटेन को ऐसे जगह रखना चाहिए जहां गिरकर आग लगने की संभावना कम से कम हो अरे मुनिया इतना तुम कहां से जान गई तुम भे गई थी का ना ना हमको तो आग से ब्राडर लगता है हम तो एक किताब में अग लगी के बच्चाव के उपाई पर र किचन में जाने पर अगर गैस की गंधा आ रही हो तो बिजली का स्विच ओफ और नहीं करना है या गैस लाइटर दिया सलाई नहीं जलाना चाहिए पहले सभी खिरकिया दर्वाजे खोल दे और रेगुलेटर का नौप कसकर बंद कर ले जिससे गैस बहार निकल जाए और बंद हो जाए गैस का रिसाओ नहीं होने की दशा में ही किचन में कुछ करने पर सोचना चाहिए खाना बनाते समय हमेशा सूती का ही कप्रा पहनना है और यदि फिर भी आग लग जाए तो 101 नंबर पर फोन कर तुरन 5 रिकट को बुला लेना चाहिए अरे चाची कहा चल दी चाहिए तो पीते जाए चाहिए बाद में हमरे घर का बच्चा सब इतना शैतान है कि पूछो मत खेट से हराचना छिन्मी भुट्टाई सब लेके आया है घरे में पका रहा होगा हम तो समझ गए अब उनलों को भी समझा देते हैं कि आग से खिलवाड नहीं पकाना है तो घर के बाहर हमरे सामने पकाओ हाँ क्योंकि जो हरपल सतर्क रहेगा वही अगलगे की दुरखटना से बचेगा